हेलो चिड़न, कुसो माइम के लाइन क्लास में आपका स्वागत है, प्यारी बच्चों, आज हम चोथे गप्षया की उडान कार्य पुष्टिका के विश्य परिवेश अधिहन का पार्थ दो, नेहा का जन दिन के दिये गए कार्य पत्रक दो को सौल करना सीखेंगे सभी बच्चे वीडियो को सुरू से लेकर अंतक पूरी देखें और अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं, तो मेरे चैनल ओनलाइन स्टड़ी हग को सब्सक्राइब भी करें, साथ में दिये वैल आइकन को जरूर प्रेस कर लें तो देखें बच्चों सुरूआत करते हैं कारेपत्रक दो ग्यानिंद्रियों के उप्योग यहां से, यहां उपर दी गई लाइन को सभी बच्चे ध्यान से पढ़ेंगे और मुझे पताएंगे यहां क्या लिख रखा है, क्या लिखा है बताओ निम्न क्रियाओं, निम्न क्या होता है पता है, नीचे दी गई जो क्रियाओं हैं, चीजों को जानने है तू, किस ग्यानिंद्री का प्रियोग करोगे उचित पिकल्प का चैन करके निसान लगाओ आप एक से अधिक ग्यानिंद्री का भी चैन कर सकते हैं तो अब देखो बच्चो यहाँ पर देखो यह दे रखा है आम मीठा है और यहाँ पर दूसरी साइड ग्यानिंद्रियां दे रखी है तो आम मीठा है हमें कौन सी ज्यानिंद्री से पता चलता है आपको ज्यानिंद्रियों का पता है बच्चो ज्यानिंद्रियां क्या होती है कितनी होती है तो सबसे पहले तो ये जानिये ज्यानिंद्रियां जो है वो पांच होती है और इन ग्यानिंद्रियों के माध्यम से ही हमें पत्ता चलता है कि कोई चीज मीठी है जैसे कि ये ग्यानिंद्री जीब है जीब हमें बताएगी कि कोई चीज मीठी है कड़वी है खटी है कैसी है छीक है इसी तरह से एक बार पहले सुनो पाँच ग्यानिंद्रियों के नाम बता देती हूं आखे हैं, जीब है, तवच्चा, कान, नाग ये पाँच हमारी ग्यानिंद्रियां है आखे हैं जो हमें जिनसे देख सकते हैं हम दिखाई देता है जिनसे हमें जीब है उसे हमें स्वाद का पता चलता है तवच्चा है इसे हमें ठंडे गर्म का पता चलता है और जैसे हमारी नाक है उसे हम खुस्चबु आ रही है दुर्गंध है यानि कि सुगंध का और दुर्गंध का पता चलता है कान है वो हमारी हेल्प सुनने में हेल्प करते हैं हम आवाजें जो हैं वो सुन सकते हैं तो ये पांच ग्यानिंद्रियां हैं बच्चों ये ग्यानिंद्रियों के नाम आपको याद भी होने चाहिए कौन-कौन से हैं बताइए आख, नाख, कान, जीब, तवच्चा इसे इनकों-क पांचों को आप याद रख सकते हैं तो यहाँ आम-मीठा है तो मीठा किससे पता चल रहा है हमें औप्सन दे रखे हैं आखें, जीब, तवच्चा किससे पता चलेगा बताओ जीब से पता चलेगा है ना तो यहां पर हमारा जो सही है उस पर हमें निसान लगाना है ऐसे आपको निसान लगा देना है जीब अब आगे है पत्थर शक्त है पत्थर सक्त है ये किस से पता चलेगा तवच्चा दे रखा है आखें और कान किस से पता चलेगा सक्त है ये हमें छूने से पता चलेगा है ना तो ये तोच्चा में आ जाएगा बच्चो हाथ लगा कर हम देखेंगे कोई चीज सक्त है वो हमें पता चल जाएगी अब आगे है चमेली की खुस्बू अच्छी है इसमें उपसंदे रखे है नाक, कान और जीब खुस्बू का पता किस से चलता है हमें अपनी नाक से है ना तो इस पर हम निसान लगा देंगे अब इसी तरह से आगे दे रखा है इंद्र धनूस के सात रंग है ये हमें किस से पता चलता है बताओ कैसे पता चला कान से आँख से या जीब से ये हमें पता चलेगा बताओ बताओ आँखों से बेरी गर्ड तो अब हम आँख जो है ना उस पर निसान लगा देंगे ये आँखों से पता चलेगा अब आगे है संगीत मधूर है मधूर संगीत का किस से पता चलेगा तो अच्छा से जीव से या कान से कानों से हमारे कान जो है वो सुनते हैं तो संगीत मधूर है ये कानों से पता चलेगा मोबाइल की रिंग टोन उची है ये किस से पता चलेगा वद्दाओ कानों से तो यहां पर कान पर निसान लगा देना है घर बड़ा है किस से पता चलेगा यह हमें देखने से ही पता चलेगा और देखते कुन सी ग्यानिंदरी से है आखों से तो हम इस पर निसान लगाएंगे अब हैं मिर्ची तीखी है तीखी है, कोई चीज खटी है, कोई चीज मीठी है किस से पता चलता है, बताओ option देखो एक बार, कान, जीब, और तवच्चा क्या आएगा बताओ, जीब तो जीब पर हम टिक लगा देंगे आगे है, कचरे से बदबू आ रही है किस से पता चलता है, ये हमारी नाक को पता चलता है है ना, तो यहाँ पर आएगा नाक अब आगे देखिए, आगे देखिए पेड से पक्सी के कुट-कुट की आवाज आ रही है किस से पता चलेगा, नाक से, त्वच्चा से या कान से ये कान सुनेंगे हमारे वही हमें बताते हैं कि कोई आवाज आ रही है तो ये कान ग्यानिंद्रियां जो है इसमें हम निसान लगा देंगे अब आगे देखिए एक बार आगे है second question दे रखा है तालिका में दे गई वस्तूओं को पहचानने वे महसूस करने के लिए आप किस किस ग्यानिंद्री का उपयोग कर सकते हो दिएगे स्थान में लिखो एक से आधिक विकल्प भी लिख सकते हो तो अब देखो बच्चो यहां वस्तू का नाम दे रखा है कर्म संख्या है फिर व सुगंद आती है उसमें कौन सी ग्यानिंद्री बताएगी हमें ये नाक जो है हमारी ग्यानिंद्री बताएगी नाक आएगा इसमें गले सड़े फल ये कौन सी ग्यानिंद्री बताती है ये भी नाक जो है वही हमें बताएगी कि फल गले सड़े हैं गरम तवा अब तवा ग छूएंगे ना थो पता चलता है कि गरम है या ठंडा है सर्दी का मोसम है ये भी तवच्चा ही बताती है कि ठंड है पूदिने की पतियां पूदिने के पतियां बताओ कौनसी ग्यानिंद्री का उप्योग करेंगे हम उसके लिए नाक का उप्योग करेंगे है ना और अब आगे हैं मधूर संगीत ये कान बताते हैं हमें कि संगीत जो है मधूर है स्वादिश वेंजन ये बता कौन सी ग्यानिंदरी बताती है हमें ये जीव जो है वो ग्यानिंदरी हमें बताती है तो यहाँ पर मैंने लिखती है मचो आपको सुन्दर सुन्दर लिखना है चीक है अब आगे देखिए एक बार आगे यहाँ पर तीसरा क्यूशन दे रखा है नीचे दिएगे इस थानों में चार चार चीजों या क्रियाओं के नाम लिखो जिन्हें आप सूंग कर, सुन कर, देख कर अथवा चक कर पहचान सकते हो तो यहाँ पर देखो सूंग कर पहचानना यहाँ पर जो स्थान दे रखा है वच्चो उसमें हमें लिखना है चार चार चीजें लिखने हैं कि जिन्हें हम सूंग कर पहचान सकते हैं वो कौन कौन सी चीजें हैं तो देखिए पहला ह है गुलाब का फूल उसके बाद पूदेन्य की पतियां गले सडे फल तुलसी की पतियां उनको हम सुनकर पहचान सकते हैं अब आगे आता है सुनकर पहचानना यहां देखो जैसे रेडियो है ना इसको सुनकर पहचान सकते हैं हम है ना सुनकर सुनकर पहचानना उनमें आ जाता है मधुर संगीत पक्सियों की आवाज रेल गाड़ी की आवाज मुबाईल की रिंग टॉन अब आगे यहां आ जाता है छूकर पहचानना किस की सीज को हम छूकर पहचान सकते हैं वो चीजें हमें जैसे की गरम चीजें ठंडी चीजें रूवी पत्थर पत्थर को भी हम जो है छूकर पहचान सकते हैं कि वो पत्थर है गोल चीज को इसको हम छूकर गोल का पता चल जाता है कि यह गोल है अब जैसे गरम चीजें और ठंडी चीजें मैंने बोली है तो गरम चीज में जैसे की चाय आ जाती है हम उसके छूकर बता सकते हैं कि यह गरम है आइस क्रीम है कुलफी ह यह ठंडी है, ठंडा पानी है, छूखर हमें पता चल जाता है है ना अब आगे आ जाता है देख कर पहचानना कि हम कि आखे unjust की माधियरा हो कि देख कर पहचान सकते हैं उसमें आजाता है जैसे चार्ट है मानचित्र, कुर्सी, मेज, ब्लैक बोर्ड, पंखा इस सारी चीजें जो हैं हम देखकर पहचान सकते हैं आगे यहाँ पर आता है अब चक कर पहचानना क्या क्या चीजें हैं जिने हम चक कर पहचान सकते हैं अब जैसे कि मैगी है कोई मीठी चीज है, मिठाई है और करेला है मिर्च है इनको हम जो है वो चख कर पहचान सकते हैं तो बच्चो यहां पर आपको यह जो भी वस्तुएं हैं जिने सुनकर छूकर सुनकर देखकर चखकर पहचान सकते हैं वो सब भी आपको यहां पर लिखनी है इसके अलावा और भी यह तो मैंने एक्जेंपल लिए हैं आपको समझाने के लिए तो आप इनके अलावा और भी बहुत सारी चीजें हैं उन चीजों के नाम आप खुद इसमें लिख सकते हैं ठीक है तो हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले कार्यापत्र के साथ तब तक के लिए बाई बच्चों